कोरोना महामारी के चलते पूर्ण विश्व पिछले दो महास लोगडाउन है लोगडाउन के कारण सभी तरह के व्यापार पर भारी असर पड़ा है आज हम बात कर रहे हैं बारमेर के कपड़ा बाजार की दुकानदारों की मानेत इस बार शादियां सभी निरस्थ होने और लोगडाउन के कारण व्यापार पूर्ण रूप से ठप हो गया है लोगडाउन के कारण दुकाने बारा बज़े खोलते हैं और शाम को छे बज़े पुन्हा बंद करके चले जाते हैं पूरा दिन में महच को छीग रहा काते हैं कोरणा संकरमन के चलते हैं 45 दिन के लंबे लोगडाउन के बाद ग्रहम अंतराले ने औरेंज यहों ग्रीन जोन इलाकों को राहत देती हुई बाजार खोलने की अन्मुती दी है बादमेर के औरेंज जोन में होने के चलते पिछले हफ़ते बादमेर के बाजारों के सभी परतिस्टान खोले नजर आ रहे हैं लेकिन नंबे अंतराल के बाद खोले बाजारों में वेपारी वर्ग मंदी की मार झेलता नजर आ रहा है लोगडाउन की मार से कपड़ा वेपार भी काफी परभावीत रहा है और बार्मेर में कपड़े की खरीद में भी भारी कमी आई है बार्मेर के सदर बाजार मुखे सेशन रोड समेच विभिन बाजारों में कपड़ा वेवसाय से जुड़ी राजपूती पोशाक, साड़ी, साफा, चुन्दरी, लैडीज वर जैम्स कपड़ों की कई दुकाने हैं जिनके वेपारी वरत्मान में मंदी की दौर से गुजर रह हैं गौरतलब है कि साध्यों की सीजन में कपड़े की भारी मात्रा में खईदारी होती थी लेकिन लॉकडाउन के चलते बार्मेरिक में सैकड़ों साध्यों को रद कर दिया गया लेकिन लॉकडाउन के चलते जो सैकड़ों साध्या रद हुई जिसके चलते कपड़ा बाज आपता है तो नहीं है। जो दो तीन मेने में जो कमाते थे ना उबारा में ना घर्टा चलता था तो आप अब सब गर्से देना पड़ता है। गिराकी तो आपमान के चलो 30% ही नहीं है ठीक है आते हैं यह कि बजार खुली है तो चलो दुकान से जाते हैं लेकिन गिराकी तो है गिराकी नहीं के बरबर है और 12 बजे हम आते हैं कुछ नहीं है और किसी के अमर्जेंसी वारी साधिया है तो वह कोई आजाते हैं बात अलगे हैं कि कुछ लिए बागी आम तुलना करें तो आम सालो के अंदर कित्री गिराकी लिए 20% ही नहीं है कपड़ा व्यपारी मोहनलाल का कहना है कि लॉकडाउन के बाद बार मेर मेर में बाजार जरूर खुले हैं लेकिन बाजार में मंदी का दौर है अपेल में में साधियों के सीजन के चलते Bumper खहिदारी होती है लेकिन इस बार साधिया कैंसल होने की वजय से कपड़े की खरीद में भारी कमी आई है वहीविये अपारी भूर्चन खत्री का कहरा है कि आर्थिक मंदी की चलते हर वैपार मंदी की मार जिल रहा है कपड़े की खरीद में करीब 80% की कमी आई है उनके अनुसार बाजार खुले हैं लेकिन ग्राक नहीं लग रहे है मंदी इतनी है तो कभी बिना ग्राकी के ही घर लोटना पड़ता है